ए मत्य लेह उद्हागा मैं अईसा आज hasn't भीहूँ मेरी चाती 56 की है वहीं तुम्हारा चाती 56 लेके क्या करना हमको कहने के लिए अनात होना में रहने के लिए पेहने के लिए कपड़े होना सर पेच्छत होना लोग यह चाहते ह। तुम्हारे चाती देखके कौन काम करने वाला है अब अगर आपको उतनी खाई से है अपनी चाती दिखाना तो किसी टेलर को बुला लो चाती का भाप ले लो या और नहें जाकिट सिलाते जाओ क्योंकि उन्हों रोज एक जाकिट पेंते हैं एक फंक्षन को एक जाकिट रोज एक नहीं एक फंक्षन को एक और उपर से कहते हैं मैं बड़ा गरीबात भी हूँ कि मेरे कुस्त सब लोग कालया देते हैं मैं पिचडा हूँ हमके आगे वाले हैं क्या हम तो और पिचडे वाले हैं हरे अब भावा साहब हम्मेडगर ने हमको कुछ समिदान में दिया इसलिए हम थोड़ा कुछ जी रहे हैं नहीं तो आप लोग जीने भी नहीं देते थे और आमको यह कह रहे हैं कि मैं पिछड़ा हूँ मेरे को गालिया दिये मेरे को 91 टाइम्स गालिया दिये यह कहिने की बात है आप प्रदान मंत्रियों रो मन रो मन आप सवाल का जवाब दो उसके बज़े आप हमेशा रोते ही रहें कभी बोलते हैं मैं बैकोड हूँ कभी बोलते हैं मुझे गरीब आद्मी को कोई सहन नहीं करना कभी यह बोलते हैं मैं एक छोटे से छोटे होटेल बना के मैं आ गया यह बात आप बोलते हैं अरे हम भी यही बोलते हैं, हम तो यह नहीं बोलें, राजे महाराजे के बेटे, मैं तो हमेशा बोलता हूं, मैं एक मस्दूर का बेटा हूँ, एक काम करने वाला महिनत कस का बेटा हूँ, मैं कभी किसी का फुकत नहीं खाया, ना मेरे बाप ने खिलाया, मेरे बाप ने खिला करते हैं उनके विरुद्ध लटने का मुझे सिखाए और आप तो रोते ही रहते हैं अरे आपके पीछे तो हारेसेस हैं बीजेपी के लोग हैं 40% वाले हैं इतने लोग रहते हुए हिम्मत से काम लो उसके बजाए मेरे को हिसाब हो